जय श्री कृष्णा, स्वागत है आपका सारथी त्रिशला के साथ। नहाना जीवन के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्रिया है। रात को सोने के बाद और सुबह जगने के बाद जब तक हमारा शरीर स्नान नहीं करता तब तक हमारे शरीर के अंदर नई क्रियाएं और नई शक्तियां प्रवेश नहीं करती। अगर मैं आध्यात्मिक दृष्टिकोण से बात करूं, ज्योतिष के हिसाब से बात करूं, तो रात को जब हम सोते हैं तो हमारे वो ग्रह उस समय एक्टिव होते हैं जो रात्रि बली होते हैं, जैसे कि केतु, राहु और शनि। ये वो ग्रह हैं जो रात्रि के अंदर बल देते हैं, जिनसे हमारी कुंडली को, हमारे जीवन को रात्रि में ही बल प्राप्त होता है। जिन्हें बहुत सारे सपने आते हैं, ऐसे लोगों का केतु कहीं ना कहीं कुंडली के अंदर बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है या बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, तभी उन्हें रात को सोते समय इंट्यूशंस होते हैं। जब रात्रि को ये ग्रह प्रभावी हैं, ठीक है, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि रात्रि को हमें इन्हीं ग्रहों का सपोर्ट चाहिए होता है। शायद इसी वजह से रात को सोते समय कुछ चीज़ों के लिए रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं, जैसे कि साउथ की तरफ से रख के सोने को कहा जाता है, जैसे कि आईने के सामने, दर्पण के सामने कभी भी सोने के लिए मना किया जाता है, क्योंकि केतु परछाई ग्रह है ना, तो अपनी परछाई को अपने सामने रखने के लिए मना किया जाता है। शायद इसीलिए रात्रि के समय बहुत ज़्यादा लाइटों में सोने के लिए भी मना किया जाता है, क्योंकि उससे भी परछाई निर्मित होती है। बहुत छोटी-छोटी बात है, लेकिन बहुत गहराई रखती हैं। अगर हम रात्रि को इन ग्रहों को बलि करते हैं और सोने के बाद उठकर हम इन्हें अपनी बॉडी से दूर नहीं करते, तो याद करिएगा और इस बात को बहुत अच्छे से समझने की कोशिश करिएगा, ये तीन ग्रह आपके जीवन के अंदर क्या-क्या देंगे। शनि आलस देंगे, है ना, राहु भ्रम देंगे, डर देंगे, धोखा देंगे, केतु आपके जीवन को चकराने का काम करेंगे। जो लोग कहते हैं धन नहीं आता, पैसा नहीं आता, प्यार नहीं आता, नहीं आता भाई, क्यों नहीं आता? क्योंकि हम अपने स्नान में कुछ सावधानियां नहीं रखते। हम स्नान करते वक्त कुछ चीज़ों को बहुत ध्यान से, बहुत अधिक गहराई से सोच कर नहीं करते। बस दो मग्गा पानी डाला, फटाफट से नहा कर आ गए। नहीं, हमें इन ग्रहों को भी तो अपने से दूर करना है, पृथक करना है, ताकि जब तक संध्या तक वापस सूर्य ना डूबे तब तक हमारे प्रभावी ग्रह जैसे कि सूर्य, मंगल, गुरु, बुध, ये सारे ग्रह जो है ये भी तो वक्रीय होने चाहिए, ये भी तो एक्टिव होने चाहिए। तो चलो भाई, अब जब हम आपके इन ग्रहों की बात कर रहे हैं तो आपको आज ऐसा अद्भुत उपाय बता देते हैं जो आप अगर नहाते वक्त करते हैं तो आपका जीवन बदल जाता है। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। लेकिन उससे पहले चूंकि मैं आपकी सारथी हूँ इसलिए जीवन की छोटी-छोटी बातें आपको समझाने चली आती हूँ। हम नहाते समय ऐसी क्या चीज़ कर लें जिससे हमारे जीवन में धन आने लगे। एक नहाने के पानी मात्र से हम अपने जीवन में प्यार को वापस अपनी तरफ खींच लें। बहुत ज़्यादा चीज़ें हमसे नहीं होती हैं, बहुत सारी चीज़ें मिलती नहीं है मार्केट में जो लोग बताते हैं। नाना बाबा घर में रखी हुई चीज़ों से काम करेंगे। कैसे करेंगे बताती हूँ आपको। अगर आप कुछ टाइम पर, कुछ तिथियों पर अगर आप हल्दी का स्नान करते हैं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होता है। जैसे कब कब बताऊं, पूर्णिमा वाले दिन, एकादशी वाले दिन, गुरुवार वाले दिन और ख़ास करके रविवार वाले दिन। अगर आप गंगा जल को सोमवार के दिन डालकर स्नान करते हैं तो इससे आपको बहुत फायदा होता है। अगर मंगलवार के दिन आप लाल चंदन चुटकी भर डालकर स्नान करते हैं तो इससे आपको बहुत फायदा होता है। शनिवार के दिन काली राई अगर आप पानी के अंदर डालकर स्नान करते हैं तो इससे आपको बहुत फायदा होता है। धन चाहिए, जीवन के अंदर कर्जा उतारने का बिल्कुल आसान तरीका चाहिए तो शुक्रवार के दिन और खास करके 21 शुक्रवार ये कार्य कर लीजिएगा। 21 शुक्रवार काली उड़द की दाल और एक तांबे का सिक्का पानी के अंदर डालकर नहाना स्टार्ट कर दीजिए। गलती कहाँ करते हैं आप जानते हैं? हम चुटकी भर नमक तो डालते हैं कि हमें नहाना है, लेकिन हम दिन नहीं देखते। गुरुवार को अगर नमक से नहाएंगे तो नेगेटिव इम्पैक्ट आएंगे। बुधवार को डालिए नमक को, बुधवार को डालकर नहाइए, या फिर आप ये क्रिया को सोमवार वाले दिन करिए तो आपको इसका बहुत बेनिफिट प्राप्त होगा। एक बात और, हमने नमक डाला, हल्दी डाली और तुरंत वो पानी डाल लिया। उहुं। पानी के साथ उस चीज़ को थोड़ी देर घुलने दीजिए। बोतल के अंदर पानी बना लीजिए और नहाते समय उस बोतल को बाकी के पानी में मिला दीजिए। लेकिन बोतल के अंदर कम से कम घंटा आधा घंटा ये चीज़ें डालकर रखिए ताकि उसका प्रभाव उस जल के साथ मिले, वो तत्व आपस में एक दूसरे से मिल जाएं। जब मिल जाएंगे तभी तो आपके जीवन को सुधारेंगे, है ना? ठीक है। एक बात और बहुत विशेष और बहुत महत्वपूर्ण, नहाने का जो जल होता है, नहाने का जो पानी होता है, उसको अक्सर हम ऐसे ही बाथरूम के अंदर छोड़ देते हैं। आपकी बॉडी की एनर्जीज रिमूव होती हैं। नहाने के बाद उस पानी को वाइपर से सूता ज़रूर करिए, उस पानी को वाइपर से हटाया ज़रूर करिए, ताकि कोई और आकर उस जगह पर पैर रखकर या उस जगह पर वापस से स्नान करके उस एनर्जीज को ग्रहण ना कर ले। चलिए जी, बहुत अच्छी बात। अब एक और विशेष चीज़ बताती हूँ। बहुत लोग खड़े खड़े नहा लेते हैं, पट्टे पर बैठकर नहीं नहाते। चौदस वाले दिन हमेशा बैठकर स्नान करिए, पूर्णिमा वाले दिन हमेशा खड़े होकर स्नान करिए, एकादशी वाले दिन वस्त्र कुछ ना कुछ पतला पहनकर स्नान करिए। हम्म, बहुत गजब है ये। कहने के लिए दकियानूसी बातें लगती हैं, लेकिन जब इसका जीवन पे प्रभाव आता है ना तो मज़ा आ जाता है साहब, बहुत अच्छा लगता है। तो चलें कुछ और रोचक जानकारियां दें आपको। बाथरूम अगर आपका गलत डायरेक्शन में बना है तो अपने बाथरूम में फिटकरी ज़रूर रखिए, ताकि नहाते समय आपके साथ पॉजिटिव वाइब्रेशंस जुड़ें। कुछ लोग सिर को खुला रखकर नहाते हैं, नहीं, हमेशा बालों को बांध कर नहाइए अनटिल एंड अनलेस आप सिर ना धो रहे हो उस दिन। एक और विशेष चीज़ बताती हूँ, आपको अपने शरीर का मैल कब छुड़ाना चाहिए? आपको अपने शरीर का मैल छुड़ाना चाहिए शनिवार वाले दिन। बहुत गजब का इम्पैक्ट आता है, आप करके तो देखिएगा। हल्का सा स्क्रब बनाइए और शनिवार वाले दिन स्क्रब करके अपने मैल को छुड़ाने का प्रयास करिए। कुछ चीज़ें ऐसी हैं इसके अंदर जो मैंने आपको नहाने में बताई हैं, वो आपके नहाने के बाद नीचे रह जाएंगी बाथरूम में, तो आप उसे उठाकर किसी पेड़ पर रख सकते हैं या फिर आप किसी ऐसी जगह पर डाल सकते हैं जहां पर किसी का पैर ना पड़े। चलिए चलती हूँ, फिर आऊँगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। आपकी कुंडली में भी कोई दिक्कत है, कोई झोल है, कोई परेशानी है, तो आप दिए गए नंबर्स पे कॉल करिए, व्हाट्सअप करिए या मैसेजेस करिए। अपॉइंटमेंट लेकर ही मुझसे बात होगी, तो वहाँ से अपॉइंटमेंट का आप तरीका प्राप्त कर लीजिए। आज के लिए बस इतना ही मेरी जान, फिर मिलेंगे, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ यूं ही जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी, तब तक के लिए जय श्री कृष्ण।
सारथी माँ त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी माँ त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं।
अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में best astrologer के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।